ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम ना
संगम फिल्म का यह गाना अपने ज़माने में बेहद हिट हुआ था। पूरी फिल्म में Mohammed Rafi की आवाज़ में यह इकलौता गीत था जो बाकी के सभी गीतों से ज़्यादा लोकप्रिय हुआ था।
कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो।
कहते हैं उस दौरान इसके बोल नौजवानों की जुबान पर इतने चढ़ गए थे कि कई आशिकों की नैया इस गाने ने ही पार लगा दी थी, यानी उन्हें अपना इजहार मोहब्बत करने का मौका तक मिल गया था।
तुझे मैं चांद कहता था मगर उसमें भी दाग है।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि वास्तव में यह गाना गीतकार हसरत जयपुरी के नाकाम प्यार का परिणाम था। इतना ही नहीं, इस फाड़ दिए गए प्रेम पत्र का किस्सा राज कपूर और नरगिस की प्रेम कहानी में पड़ी रियल लाइफ में दरार का रियल लाइफ फिल्मांकन था। जानेंगे और भी बहुत कुछ, बस बने रहिए हमारे साथ। आप देख रहे हैं drama series indian और मैं हूं धीरज।
मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का।
सन 1964 में आई फिल्म संगम का निर्देशन राज कपूर साहब ने किया था
बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं।
और इसमें वह स्वयं वैजयंती माला और राजेंद्र कुमार के साथ मुख्य भूमिका में शामिल रहे थे।
अपना के हर किसी को बेगाना जाएगा।
राज कपूर साहब की यह पहली रंगीन फिल्म थी और बेहद खर्चीली भी थी। फिल्म में करीब 20 मिनट का सीक्वेंस यूरोप में शूट किया गया था, जो इन दिनों कम ही फिल्मों में देखने को मिलता था।
Ich liebe dich, I love you.
लेकिन संगम को दर्शकों का इतना प्यार मिला कि इसने भारी लागत वसूलने के साथ-साथ जोरदार मुनाफा भी कमाया। उस साल इस फिल्म को वर्ष की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनने का गौरव प्राप्त हुआ था। हालांकि यह फिल्म बेहद लंबी थी और जिसके कारण इसे सिनेमाघरों में दो इंटरवल्स के साथ दिखाया गया था, लेकिन कहानी का कसाव ऐसा था कि तब दर्शक पूरे शो के दौरान हॉल से बाहर नहीं निकलते थे। इस फिल्म के बनने और रिलीज से जुड़े कई और दिलचस्प किस्से हैं जिनका जिक्र हम किसी और वीडियो में करेंगे। अभी बात उस गाने की जिसने उस दौर में और बाद में भी बेजुबान आशिकों को जुबान दे दी थी।
तुझे मैं चांद कहता था मगर उसमें भी दाग है।
यह गाना जितना दिलचस्प है, उतनी ही दिलचस्प इस गाने को फिल्म में शामिल करने के पीछे की कहानी है।
कहा जाता है कि फिल्म में फटे हुए प्रेम पत्र के टुकड़ों को जोड़कर पढ़ने और रिश्तों में दरार आने का यह किस्सा वास्तव में राज कपूर और नरगिस की प्रेम कहानी में आए उस मोड़ का फिल्मांकन है, जिसके बाद दोनों सितारों ने अपनी अपनी राहें जुदा कर ली थीं। राज कपूर और नरगिस का रिश्ता कई सालों तक चला। जब नरगिस के बार बार अनुरोध करने के बावजूद राज कपूर ने रिश्ते को किसी अंजाम तक पहुंचाने में दिलचस्पी नहीं दिखाई तो दोनों के बीच दूरियां पैदा होने लगीं। नरगिस इतनी खूबसूरत और टैलेंटेड थीं कि फिल्म इंडस्ट्री में कई पुरुष उन पर दिलोजान छिड़कने को तैयार बैठे थे। ऐसे ही एक जाने माने फिल्म निर्माता ने उन्हें प्रेम पत्र लिखकर थमा दिया था। कहते हैं जब निर्माता ने उन्हें शादी का प्रस्ताव लिख कर दिया तो उस वक्त वहाँ बहुत सारे लोग थे, इसलिए नरगिस ने उस कागज़ के टुकड़े को अपने पर्स में डाल लिया। अगले दिन राज कपूर साहब और नरगिस जी को एक पार्टी के लिए बाहर जाना था। उन्हें देर हो रही थी और राज कपूर साहब जब हड़बड़ी में नरगिस जी के घर गए तो उनके हाथ में वही कागज़ का टुकड़ा था जिसे वो पढ़ रही थीं। राज कपूर ने जब उनसे पूछा कि वो क्या है तो नरगिस बोली, कुछ नहीं कुछ नहीं, और उन्होंने वो चिट्ठी फाड़ दी। फिर बोली, चलो पार्टी के लिए देर हो रही है। कहते हैं जब दोनों कार के पास पहुंचे तो राज कपूर साहब ने कहा, मैं शायद अपना रुमाल भीतर भूल आया हूँ, तुम गाड़ी में बैठो, मैं रुमाल लेकर आता हूँ। वो वापस नरगिस जी के घर के भीतर गए और चिट्ठी के फटे टुकड़ों को कूड़े की टोकरी से उठाकर अपनी कोट की जेब में रख लिया। अगले दिन उन्होंने उन फटे टुकड़ों को एक साथ रखा, जोड़ा और देखा तो शादी का पैगाम को देखकर सन्न रह गए। उन्हें पत्र के मजमून से ज़्यादा इस बात से ठेस पहुंची कि नरगिस ने उसे छिपाने की कोशिश की थी। एक चिट्ठी से मिला जख्म इस कदर गहरा था कि कई साल बाद उनकी फिल्म में असली ज़िंदगी का वो जख्म पर्दे पर उभर कर आया और इस वाकये को हूबहू जैसा हुआ था फिल्म में रखा गया। शुरुआत में यह फिल्म नरगिस जी को ही दी गई थी, लेकिन उन्होंने इसमें काम करने से इनकार कर दिया। यह तो हुई गीत के सिचुएशन की बात। अब जरा इस गीत के लिखे जाने के बारे में भी जान लें, जो किस्सा और भी दिलचस्प है। इस फिल्म के दो गाने जर्मन भाषा में थे और बाकी के सभी हिंदी में तथा उर्दू में थे।
मैं का करूँ राम मुझे बुढ़ा मिल गया, ओए होए बुढ़ा मिल गया।
चार गीतों के रचनाकार थे शैलेंद्र, जिन्होंने फिल्म का टाइटल सॉन्ग भी लिखा था।
अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं?
नहीं कभी नहीं।
तीन गानों के लेखक थे हसरत जयपुरी, जिन्होंने जब ये सिचुएशन सुनी तो फ़ौरन बोल पड़े कि उनके पास इस मौके का एक गीत तैयार है। दरअसल हुआ ये था कि जब युवावस्था में हसरत जयपुर की गलियों में घूमा करते थे तो उन्हें एक हसीना से एक तरफा प्यार हो गया था। उन्होंने उसके लिए एक खूबसूरत गज़ल लिखी जिसका मुखड़ा यही था। कहते हैं कि बतौर गीतकार अपना करियर बनाने मुंबई आने तक उन्हें वह प्रेम पत्र अपनी ख्वाबों की मलिका को देने की हिम्मत नहीं हो सकी थी, लेकिन यह खूबसूरत गीत उनकी डायरी के पन्नों में फंसा रह गया।
ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना,
जब राज कपूर साहब ने यह गाना सुना तो उन्हें यह बेहद पसंद आया, लेकिन चूंकि गाना उन पर नहीं राजेंद्र कुमार पर फिल्माना था, इसलिए तय किया गया कि इसे मुकेश की बजाय रफ़ी साहब से गवाया जाए। और इसके बाद जो नतीजा निकला वो इतिहास है।
कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो।
तो दोस्तों, आपको यह किस्सा कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आप इस फिल्म या इस गाने से जुड़ी कोई और बात जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। तो अब अपने दोस्त और होस्ट धीरज को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।